हेई एवन हाओ यू आप लोग सो जिस बुक की हम बात करें उस बुक का नाम है ट्विस्टेड लव और यह बुग लिकी एना हुआंग ने सो वीडियो शुरू करने से पहले एक चोटा सा रिमाइंडर बहुत सारे से लोग हैं जो वीडियो देखते तो यह बड़ चैनल को सस्क्राइब नहीं करते आप से रिक्वेस्ट आप चैनल को सस्क्राइब कर लिजे ताकि आपसे ऐसी कोई भी वीडियो मिस ना हो और जो अगर यह बात सब को पता है तो सब गलत है पहले की तरह अब अपने घड़ी को देखता है जो कि होती है पैटेक फिलेपी की घड़ी बहुत ही लिमिटेड एडिशन कई लाखो रुपय की घड़ी होती है और यह घड़ी उसने तब खरीदी होती है जब उसने एक फैनेंशल मॉड्रिंग सॉफ़वेर बेचा था अपने चौदवे बर्डे पर अब वो सॉफ़वेर न करोर रुपय का था अब एलेक्स बोलत काणता हूं जो तुम्हारा दूसरा करीयर है बसकर का बसकर बेषिकली वह होता है जो सबसे बड़ी कोलेज में जाने वाली है मैं तुम्हें जो भी कुछ करना तूम मेरे अगेंस करो न मेरे परिवार को मेरे इंप्लॉईउस को उसके बीच में पें मत लेकिया आ हो अब जो Alex है न बोलता है मैंने तुम्हारे गेंस कुछ भी नहीं करा है Andrew अब उन्हों कॉफी को पीता है और भई इस वक्त न वो कॉफी पी रहा था और जनरली जो लोग थे वो कॉफी नहीं पिया करते थे इस वक्त क्यों को सोना होता था लेकिन जो Alex है न वो कहता है मुझे कोई प्राब्लम नहीं है मैं कभी भी नहीं सोगा तो चलेगा Alex Andrew को बोलता है न यह बिजनेस है इसमें कोई भी परसनल नहीं है अब Alex होता है न कि लोग को यह बास समझ क्यों नहीं आती जो परसनल अपील है वो कॉपरेट वर्ड में बिल्कुल भी मैटा नहीं करती या तो तुम दूसरों को खाओ या फिर दूसरे तुम्हें खा जाएंगे और मैं यहां पर ऐसा नहीं हूँ कि वोई मुझे खाए क्योंकि यहां पर जो सबस्छा था टाइम, पैसा, अटेंशन यह सब चीज़े डिमांड कर देते लेकिन उसके पास एलेक्स एब बिल्कुल भी टाइम नहीं था एलेक्स बोलता है और यह कहते ही न फोन कट कर देता है और उस होसता है न कि यह भीग मांग रहा कुछ भी करें मेरी बला से मुझे कोई फरक नहीं पड़ता अब एलेक्स होसता है न कि भी इससे बुरा कुछ भी नहीं हो सकता कि एक CEO कंपनी का वो भिकारी बन जाए क्योंकि भी जो ग्रूपमेन एंटरप्राइजस थी उसका टेक ओवर हो चुका था एलेक्स की कंपनी नहीं उस कंपनी को ख़री लिया था और ग्रूपमेन इंटरप्राइजस नहीं एक छोटा सा प्यादा था उसके लिए उसको इसको निप्टाना था ताकि भी जो बड़े-बड़े प्लेयर्स है मार्केट में वो उनको जाके कैप्चर कर सके जो आचा ग्रूप है ना वो अभी रियल स्टेट में डील करता है और आने वाले 5, 10, 15, 20 सालों में वो लोग हाँ चीज में होंगे टेली कम्मुनिकेशन्स, e-commerce, finance, energy सब चीजों में और जो ग्रूपमें था वो एक छोटी सी finance industry में था लेकिन भई वो एक बहुत अच्छा नील का पत्था साबित होगा जब आगे चलकी लोग बिजनस expand करेंगे तो और इसके लावा जो एंड्रू था ना वो एक नंबर का गांडू आत्मी है उसने ना कई बार कोट के बाहर settlement करा था जो उसकी निकालना है क्योंकि भई जो मेरा phone number है वो बहुत ही चुनेंदा लोग के पास होता है और यह चीज ना उसको समझ नहीं आती उसने कई बार ना चीजे खराब कर दिये हैं पेपर वर्ग खराब कर दिये हैं मेरी appointment गलत कर दिये हैं कई बार जो VIP लोग की call लाती है वो मुझे बताना भूल जाती है और मैंने उसको बहुत ही मजबूरी में रखा था क्योंकि जो उसके पापा है और वो बहुत बड़े नेता है उन्होंने मुझे से request कही थी कि मेरी बेटी को रख लो ताकि कोई real work experience हो जाए लेगें कल सुबह 8 बजे मैं उसको निकाल दूँगा अब उसके बाप से बार में deal कर लूँगा अब जो ilex होता है वो क्या करता है जो coffee उसका coffee cup होता है वो अराम से sink में रख देता है उसके पूरे घर में शान्ती होती है वो अराम से couch पर जाके बैठ जाता है वो जो उसकी mental therapy होती है जो चीजों को सोच लेता था बहुत अच्छे से वो सोचना start करता है अब बात उसको याद आती है 29 अक्टूबद 2006 की उसका पहला birthday था जब वो अनात हो गया था पहल सकता है यह बहुत जारा depressing sound करे लेकिन वो ना उसको ऐसे नहीं देखता था और नहीं वो sad था वो बस उसको फरक नहीं पड़ता था अपने बर्डे से क्योंकि जो बर्डे थे ना उसके लिए बिल्कुल meaningless थे कि बही कलेंडर में एक date fix हो गई है और जिजन आपको यह ल और वो सोचता था ना कि मुझे अभी वो बर्डे याद है जब मेरे माता पिता मेरे लिए कुछ surprise करा करते थे एक साल मैं और मेरा पूरा परिवार और मेरे कुछ करीबी दोस्त हम लोग गए थे New Jersey में six flag जो की एक मेला था हमने वहाँ पे hot dogs काया जूले जूले और हम तक त इस तर में बैट के अपना breakfast करा जो मेरे माता पिता दे ना उनको यह लग रहा था कि मैं सो रहा हूं और जो मेरे पापा दे ना उन्होंने भाईया एक गूफी सी टोपी पहन ना की थी ममी पापा ने पापा के हाथ में ब्लूबैरी pancakes थे जो की syrup में डूब हुए थे और दो चोटी बहन चलने लगी उसके बाद उसने भी उसको जॉइन करना शुरू कर दिया वो क्या होता था जब उसका birthday होता था ना उसके ऊपर चल जाती थी उसके बालों के साथ खेलती थी और उसके पूरे कमरे में ना जो बालों वाले जिऊं होते ना वहां होते उसको complain करता थ और अब वो लोग जा चुके हैं उसके पास कोई भी परिवार नहीं है कोई family trips नहीं कोई blueberry pancakes नहीं bacon के साथ जो उसका birthday था ना उसको फरक ही नहीं पड़ता जो उसके अंकल थे ना वो कोशिश करते हैं उसके लिए big chocolate cake लेके आते हैं उसको ना एक पास के बड़े game parlor होता है बहुत बड़ा सा ना वहां लेके जाते हैं वो लोग table पर बैठे होते हैं dining area में और जो Alex ना वो कुछ सोच रहा था कुछ analyze कर रहा था कुछ याद कर रहा था उसके अंकल बोलते हैं Alex जाओ जाके खेल दो तुमारा birthday और जो उसके अंकल थे ना उनकी काफी build well अच्छी थी salt papers ऐसे उनके बाल थे बिल्कुल बालों को लगा के रखते थे और जो उनकी आंके थी ना वो brown का लगी थी बिल्कुल उसके पापा की तरह है वो इतने handsome नहीं थे लेकिन हमेशा अपने कपड़ों अच्छे बंठन के रहते थे और आज ना उन्होंने ऐसे कपड़े पहने थे उन लोग के थोड़े इस्टे तूट गए थे लेकिन उस दिन उन लोगोंने बात करी और जो उसके अंकल थे ना इवान उन्होंने ये decide करा कि इसको ना मैं अना थाले में नहीं भेजूँगा ना ये foster home में रहेगा इसको मैं पाल पोस्के बढ़ा करूँगा अब जो Alex होता ना कहता है मुझे नहीं खेलना और अपने हाथ से टेबल पर बजा रहा होता है उसको ना वही चीज याद आती है कि वही तीन गंशॉट की सुनाई दीती उसको और वहाँ पे हर तरफ खूनी खूनता तीन बॉडियां पड़ीती उसके दिमाग में वही सब चल रहा होता है फिर उसको आज का दिन याद आता है कि वही यह सब कुछ आज चल रहा है और उसको गिफ्ट भी बिल्कुल भी पसंद नहीं रहते हैं वह सूचता है कि गिफ्ट भी सब बेकार की बाते हैं वह अपने दिमाग को बिल्कुल तयार कर रहा होता है कि वही मुझे कैसे रहना है अब उसके अंकल बोलते हैं बिटा तुम्हें क्या चाहिए अब जो एलेक्स होता है वो अपनी अंकल के आँखों में देख रहोता है जो उसके अंकल होते हैं थोड़ी सी आँखे चुड़ा लेते हैं और जो लोग हैं वो कभी भी नहीं गएंगे लेकिन जब तो उसके परिवार का मडर हुआ है जो एलेक्स था वो तो बिलकुली बदल गया है जब उसके अंकल उसको देखते थे थे न तो भी उनको यह लगता था कि ऐसा नहीं है कि यह बिचारा बच्चा है नहीं यह बिचारा नहीं है, अब इसके मन में ना कोई भी डर नहीं रहा, अब इसके मन में ना गुस्सा आ चुका है, बहुत ही ज़्याता गुस्सा, और यह न आम इन चीरों से पीछे मुलके नहीं भागेगा, अब एलेक्स बोलता है न, कि भई मैं एक 11-12-13 साल का बच्चा ही लेकिन तब भी लोग मुझे से डरते हैं, मैं उनको ब्लेम नहीं करूँगा, हो सकता है उनके अपने रीजन्स हो, एक दिन न, मैं पुरी दुन्या को हला के रख दूँगा, और जिस किसी ने भी कतल करा था, मेरे माबाप का, मेरी बहन का, मैं उनको सबक से खाऊंगा, पिछले 14 साल से, मैं ये चीज हर दिन सोचता हूँ, हर दिन, बहुत सारे थेरेपिस्ट को भी दिखाया, जब उसके परिवार की मित्ती हो गई थी, और जो सारे थेरेपिस्ट थे न, वो एकी बात कहते थी, ये सोचता बहुत जादा है, और जो उसके अंकल थे न, वो हर ब माई सजेशन से न, तुम अपनी गाण में डाल लो, एलेस बोलता है न, कि ये थेरेपिस्ट को इतनी सी बात समझ मिन आती, कि मुझे सही नहीं होना, मैं लोग को जलाना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि उनके खून निकले, मैं को पेन देना चाहता हूँ, दुख देना और जो भी सब के लिए जिन्मिदार है न, उसको मैं हजार गोना ज़्यादा दर दूँगा, तो इस नोट पर होती है ये वीडियो खतम, I hope so ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, so thank you and stay connected.